अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि bsc nursing paramedical और टेक्नोलॉजी कोर्सेज का हमारा राउंड टू काउंसलिंग का चल रहा है। इस बीच आज डे टेन था काउंसलिंग का और कल डे अलेवन है। तो आज इस वीडियो में हम सीट्स के बारे में बात करेंगे कि सीट्स के हवाले से क्या कुछ अपडेट है, कितनी गवर्नमेंट और कितनी प्राइवेट सीट्स यहाँ पे वैकेंट है, ताकि अपकमिंग डेज में जो स्टूडेंट काउंसलिंग के लिए जाने वाले हैं उनको पहले पता चल जाए कि किस कॉलेज में सीट वैकेंट है, ताकि उनको प्रेफरेंस इंडिकेट करने में जो है वहाँ पे टाइम वेस्ट ना हो। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसके आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे bsc nursing के seat metrix के बारे में। तो seat metrix BOPEE की वेबसाइट पे आ चुका है, आपको डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक फॉरवर्ड कर दूंगा, या आप टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group में भी इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले अगर हम seat metrix को देखें, इसमें अगर हम गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज में जो सीट्स हैं वो ऑलरेडी फिलअप हो चुकी हैं, आपको ऑलरेडी पता है, चाहे जम्मू के गवर्नमेंट कॉलेज हों या कश्मीर के गवर्नमेंट कॉलेज हों, उन सभी में सीट्स ऑलरेडी फिलअप हो चुकी हैं। लेकिन अगर हम प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो प्राइवेट में अभी भी बहुत सारी सीट्स वैकेंट है। इसमें अगर खासकर आप जम्मू के प्राइवेट कॉलेज की बात करोगे, यहाँ पे आपको बहुत सारी सीट्स देखने को मिलेंगी। जैसे श्री माता वैष्णो देवी में अगर आप देख लोगे थर्टी फाइव सीट्स अभी भी इसमें वैकेंट है। एस्कॉम्स जम्मू में अभी थर्टी थ्री वैकेंट है। बाबा मान सिंह में यहाँ पे आपकी थर्टी फोर है। उसी तरह से बी एन कॉलेज में यहाँ पे ट्वेंटी नाइन है। दाता रणपत देव में यहाँ पे एटी सीट्स हैं। उसी तरह से यहाँ पे आप देख लीजिए institute of public health Jammu का जो है इसमें सेवेंटी एट सीट्स हैं। राजीव गांधी में अभी सिक्सटी सिक्स हैं और सिद्धि विनायक में यहाँ पे सिक्सटी सीट्स हैं। इतनी सीट्स तो इनमें फिलअप हो, हो, होंगे नहीं इन दो तीन दिनों में, चार चार पाँच पाँच सीट्स अगर हार्डली फिलअप हुई, इनमें ज़्यादा स्टूडेंट जाना प्रेफर नहीं करते हैं। ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो कश्मीर के प्राइवेट कॉलेजेस में जाना चाहते हैं, क्योंकि उसमें ही यहाँ पे सीट्स जो है वो सबसे जल्दी फिलअप होती है। उसी तरह से अगर आप यहाँ पे देख लोगे स्टेफन कॉलेज जम्मू जो है इसमें यहाँ पे अभी भी जो है वो फोर्टी नाइन सीट्स वैकेंट है। जम्मू के प्राइवेट में अगर यहाँ पे आप देख लीजिए सब में यहाँ पे बहुत सारी सीट्स वैकेंट है, थोड़ी सी सीट्स इनमें फिलअप हुई है। लेकिन अगर यहाँ पे आप कश्मीर के प्राइवेट कॉलेज की बात करेंगे हम, इनमें मैक्सिमम कॉलेजेस में सीट्स यहाँ पे फिलअप हो चुकी हैं। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए अर्श इंस्टीट्यूट में यहाँ पे कोई भी सीट नहीं है। बीबी हलीमा में तो सबसे पहले फिलअप हो चुकी थी, इसमें भी कोई सीट बची नहीं है। उसी तरह से नीचे आके अगर आप देख लोगे डॉल्फिन इंस्टीट्यूट में यहाँ पे भी कोई सीट बची नहीं है, फ्लोरेंस में भी कोई सीट बची नहीं है, उसी तरह से हनीफा कॉलेज सोपोर का जो है इसमें भी कोई सीट नहीं है, इब्न सिना में भी कोई सीट नहीं है, किडनी कॉलेज में भी नहीं है, रमज़ान कॉलेज में भी नहीं है, रॉयल इंस्टीट्यूट में भी नहीं है, एस सी एम में भी नहीं है, एस सी टी पैरामेडिकल में भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे लास्ट पे कुछ दो तीन कॉलेज है जिनमें अभी हैं, इनमें यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊँ तो सीट जो कश्मीर के प्राइवेट कॉलेज में वो सारा इंस्टीट्यूट इसमें थर्टी फोर है। एस के वाई में यहाँ पे ट्वेंटी है, सईद अली मेमोरियल कॉलेज यानी कि एस एम जो है बीरवा बडगाम का इसमें सेवनटीन है। शहीद बहाउद्दीन इसमें यहाँ पे आप देख लीजिए सबसे ज़्यादा फोर्टी वन सीट्स इसमें अभी वैकेंट है। साउथ कश्मीर का जो पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट है कुलगाम का इसमें थर्टी फाइव अभी भी है। नूरानी पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट पुलवामा इसमें नाइनटीन सीट्स हैं। तो टोटल यहाँ पे फाइव नाइन्टी फाइव अभी भी प्राइवेट के सीट्स वैकेंट है, जिसमें मैक्सिमम सीट्स जम्मू में है और कुछ दो चार प्राइवेट कॉलेज जो कश्मीर के हैं उनमें अभी सीट्स बची हैं। कश्मीर के मैक्सिमम कॉलेज में ऑलरेडी जो है वो प्राइवेट में भी सीट्स फिलअप हो चुकी हैं। उसी तरह से पैरामेडिकल की अगर हम बात करें तो इसमें जीएमसी डोडा में कुछ नहीं है, जीएमसी जम्मू में भी कुछ नहीं है, एक एक दो दो सीट्स हैं, लेकिन ये पीडब्ल्यूडी के लिए। जीएमसी कठुआ में भी कुछ नहीं है, राजौरी में भी कुछ नहीं है। उसी तरह से अनंतनाग जीएमसी जो है इसमें दो सीट्स हैं, लेकिन पीडब्ल्यूडी के लिए। साउथ कैंप्स अनंतनाग में एक सीट है, BSc lab tech, BSc medical lab technology MLT में इसमें एक है, लेकिन ये पीडब्ल्यूडी के लिए। जीएमसी बारामूला में तो ऑलरेडी फिलअप हो चुकी थी, जीएमसी श्रीनगर भी ऑलरेडी खत्म हो चुका है। उसी तरह से स्किम सोरा में जो है वो टेक्नोलॉजी कोर्सेज के लिए भी कोई सीट बची नहीं है। तो लेकिन प्राइवेट में अगर आप देख लोगे, प्राइवेट में अभी भी आपको बहुत सारी सीट्स कश्मीर और जम्मू दोनों में देखने को मिलेगी। इसमें जम्मू के कॉलेज में सबसे ज़्यादा है, पैरामेडिकल में भी। उसी तरह से यहाँ पे अगर आप टेक्नोलॉजी या पैरामेडिकल हो, इसमें अगर आप कश्मीर के प्राइवेट कॉलेज की बात करेंगे तो उनमें भी आपको यहाँ पे सीट्स जो है वो देखने को मिलेंगी, लेकिन जम्मू में अभी भी बहुत सारी सीट्स वैकेंट हैं। तो ये था आपका seat matrix डे 11 के बारे, डे 11 का, और अपकमिंग डेज में भी इनमें ही इन्हीं सीट्स के अकॉर्डिंग प्रोसेस चलेगी। थोड़ी थोड़ी सीट्स फिलअप होती रहेंगी, पर इसमें पैरामेडिकल में अभी 842 सीट्स बची हैं जो अपकमिंग डेज में फिलअप हो जाएंगी। तो इसी के अकॉर्डिंग आपका अपकमिंग डेज में भी काउंसलिंग होगी। तो थोड़ी थोड़ी सीट्स फिलअप हो जाएंगी, इतनी सारी सीट्स फिलअप नहीं होंगी। हार्डली इन दिनों में अगर चालीस चालीस पचास पचास सीट्स पैरामेडिकल और नर्सिंग में हार्डली फिलअप हो सकती हैं, ज़्यादा सीट्स फिलअप नहीं होती हैं। ज़्यादा सीट्स पहले फिलअप होती हैं जो ऑलरेडी फिलअप हो चुकी हैं। तो ये था आपका seat metrix, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाइए वहाँ से डाउनलोड कीजिए और खुद अच्छी तरह से इसको देखकर अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंसेस जो है वो काउंसलिंग में इंडिकेट करना।